यहां भी देखने को आया हुआ है यह भी देखने को मिला हुआ हुआ हमें कि चल भए आजा तो खुल भी जाया इसका क्या पंगा क्या है इसका अब थोड़ा सा सोचो इसी यू प्लस वन है वह जाधा स्टेपल होता है गैसे स्पैम में लेकिन जब आप इसको एक्रियस मीडियम में डालते हो जब आप इसको पानी में डालते हो तब इस प्रपोर्शनेशन हो जाता है सी यू एंड सी यू प्लस तू में यह ओदा है आपका प्लस वन यह ओदा है जिरो और यह ओदा है प्लस तू सम्झा यह हो जाते है आपका इस प्रपोर्शनेशन प्लस तू जा रहा है इसका मतलब यह हो रहा है कि यहां से एक इलेक्रण जो है एक इसि और को देखा तो खुट सिधू में करूट हो जाएगा और दूसरा वाला जैसे डोसी प्लस वन है यह क्या το किन्वड कि अब लेक्रों यह ने ले दे गा इक हBut tub customer service में की में सम्झा अबज इसको बोल्स स्जамен इसको बोले इस भी और क्यों जाधा होता है, Stable Cu-1 से, Cu-2 की Stability जाधा क्यों होती है? Aqueous Medium में ही जाधा होती है, और Due to Hydration Enthalpy ही होती है. यह चीज आप लकीर की तरह लिख लो. चलो, और आगे बढ़ते हैं. चलो. अब तक हमने हैलाइट देखे ना? अब हम किसको देखने वाले हैं? Oxidation State. Oxygen के साथ देखने वाले हैं. अब तक आपने यह देखा, Oxygen के साथ कौन देता हैं? देखो आप. अब MN सबसे जाधा Oxidation State होता है के MN4 का? Yes or No? 3, 4, 5, 6, SC203, TiO2, V205, CRO3. और हम लोग कहां तक जा सकते हो? MN207 तक जाएंगे. हाया ना? अब जब हम 7 ग्रूप में आगे आएं, उसके बाद, Fe जो है, वो कभी भी Fe203 से आगे नहीं बढ़ेगा. यहां से सिधा Fe203. क्यों? क्योंकि Unpaid Electrons यहां पे काम रहते हैं, हाया ना? Yes, sir. Yes, sir. Sir, Fe203 में Fe का जो Oxidation State हो, तो Plus 3 होगा ना? हाँ, तो Plus 3 तो है कौन मना कर रहा है? Plus 4 की लाइन में हो, देखा. नहीं, बात है, यहां पे दुनों आते नहीं होंगे ना, इसलिए उन्होंने उपर रखा हुआ है. समझा तो बात? हाँ, बात यह पे नहीं रखना चाहिए, इसमें रखना चाहिए, प्लस 3 में. और Fe का Plus 3 ही रहता है, Mostly Stable. हाँ, Fe है, अगर सुनों, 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 एक बात रहा हूँ. Fe भी आपको दिखेगा, मैं मनाने कर उस 6 में तक जा सकता हूँ. Fe O 4-2 आपको थोड़ी देर के लिए, अगर alkaline media में तो आपको दिखेगा, लेकिन वापी सो डिकंपोस तो इसी में हो जाएगा, अब समझे है बाद? हलो, लेकिन वापी सो किसमें करनोट हो जाएगा? Fe 2-3 प्लस O2, Fe 2-3 प्लस क्या आजाएगा? O2 आजाएगा, ओके? तो मतलब प्लस 6 देखने को मिलता है, लेकिन थोड़ा stability उसकी दिक्कत वाली बात है, और कुछ नहीं है, ठीक है? चलो, सर, तो यह बताओ, तो यह V2O5 के अलावा कोई मिलता है? हाँ, मिलता है ना, एक मिलता है V02+, चलो, V02+, में होता है, प्लस 3 होता है, सर, यह तो, V02+, देखो तो कितना है? और V02+, 2 भी मिलेगा, V02+, V02+, अब बताओ, क्या होता है? यहां पर कितना होता है, यह पर टी प्लस 4 होता है, हाया ना? एक बात बताओ, फ्लोरीन से भी कई बार क्या होता है, कि ऑक्सिजन एक से ज़्यादा जूटते हैं, तो कई बार ही इसको आप लेके आते हैं, जैसे मैंगेनीज में हमने देखा था, तो लाश्ट में लाश्ट हमें कहा तक मिलता था, MNF4 तक मिला था हमें, फ्लोरीन और दोनों जादा इलेक्ट्रों नेगेटिव है, लेकिन हम क्या बात कर रहे थे अभी, कि MNF4 तक ही जाता है लेकिन oxygen है oxygen is capable oxygen इतना capable है कि यह oxygen जो है वो कितना capable है तो मैं आपको समझता हूँ समझ सकता हूँ कि यह oxygen इतना capable है कि MN को प्लस 7 तक ले जा सकता है वो किसको MN को प्लस 7 तक ले जा सकता है एक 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 शालो ने अए शन हों की बात करें तो अब कौन सी बात करनी हो बताओ तो सर फ्लॉरीन तो ज्यादा एलेक्रो नेगेटिव है ऑक्सिजेन से तो फ्लॉरीन क्यों नहीं लेजा सकता है बात है ना सुन सुन बात है ना एमेन के साथ यह डबल बॉंड ओस से जुड़ेगा और यहां पिर हर बार हो डबल बॉंड ओस से जुड़ेगा नंबर ओफ उक्सिजन सार मूर तू समझ रही है बात फ्लॉरीन माइनस वन तक करेगा यह माइनस टू तक करेगा यह तीन जुड़गे तो माइनस सिक्स हो जाएंगे और MN F जुड़ा तो नोड़ा उड़र ज्यादा इलेक्रो नेगेटिव है तक तीन जुड़े तब भी क्या होगा माइनस त्री होगा आप समझी तू बात यह सर तो यह में दिक्कत होती है अब MN जो है हर बारे MN की अगर आप बात करें MN जो है है तो हम कैसे रोकर सकते हैं MN OMN फिर 7 है तो हम ऐसे रोकरते हैं आप समझे रहे हो बात हलो यह सर यह सर अब दिखो आप अगर MN 2-0-7 की बात करें तो ऐसा होता है MN-O MN बांड मिलता है और इसी के वज़े से यहां पर 7 तक जा सकते हैं समझे बात और दूसरा हो टेट्राइडल होते हैं जीओमेट्री उसकी टेट्राइडल होते हैं देखो कौन सा अभी डाइजिशन आता होगा बताओ समद्रोबाद अभी आप स्पेट्री स्पेट्री यस्वेरी गुड़ अगरम बात करें तो यहां पर structure of MN 2-0-7 को कि अवमेट्राओ इता हैं प्राइडल हो लोगी है कि देख लो हो गया है हाँ बोलो भाई क्या कि मरत लब शेटा इतना हो जाता है कि अभी आपने पिज्जा का वो खोला था वेपेज अरे तो यह देखना है में तो सब्सक्राइब अब बात यह बन रही यहां पर आपच्छे से देखो तो सब्सक्राइब इतना कॉमन पता चला कि जो क्रॉमियम और मेंगनी जादा होते हैं तो हायर ऑक्सिदेशन स्टेट जादा होते हैं साथ में हायर ऑक्सिदेशन के लिए जो रिस्पॉंसिबल है वह एफ और वो है उसके बाद यह देखा स्टेशन के बारे में अच्छे से देखा कि स्टेशन के बारे में ज्यादा होती है उसके बाद मैंने स्ट्रक्चर पुरा देखा कि किस तरह से ट्राइडल होते हैं और वहां पे जो है वह किस तरह से एक्जेटली होता है यह सब चीज़ हमने देखी अब आप इंटेक्स्ट वाला देखो एक बच्चों तो चलो कोई बाद नहीं हो कल हम लोग दिखवाएंगे आपको कोई टेंचन नहीं है इसके बाद हम इसल के बाद करने वाले हैं उसके बाद मैगनेटिक प्रपरटी और उसके बाद जो चैप्टर है बहुत इजी है में यह जो दो तीन लेक्चर जो है वही संबल जाना है और एमसे की वाले पोर्शन अच्छे से दिमाग में फिट कर देने और कुछ ज्यादा टेंचन नहीं लेनी है और वह भी जो मैंने सम्झाए नहीं मोस्ट अच्छे से कलो और कुछ नहीं है तो मतलब ज्यादा इतना टेंचन नहीं लेना इसमें